पिछला वीडियो में हमने जाना था photoshop tools के अंतर्गत आने वाले स्टार्टिंग टूल्स से लेकर मैजिक इरेजर टूल्स तक के प्रयोग को, और आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जो बाकी रह गया है सभी टूल्स का प्रयोग। यदि आप सभी टूल्स को अच्छे से सीखना चाहते हैं तो वीडियो को बगैर स्किप के देखिएगा ताकि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
चलिए नेक्स्ट ऑप्शन का प्रयोग जानते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है ग्रेडियंट टूल और इसका शॉर्टकट बटन है जी, और इस विकल्प का प्रयोग सेलेक्टेड एरिया पर कलर फिल करने के लिए होता है। तो चलिए इसके लिए हम लोग दूसरा पिक्चर ले आते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं या फिर कंट्रोल प्लस एन करके एक नई पेज ले आते हैं और कर लेते हैं ओके। और यहाँ पर अब आप कलर फिल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जाएंगे मेन्यू बार के नीचे, यहाँ पर जो भी कलर का फॉर्मेट आपको पसंद आता है उस पर कर लेंगे क्लिक। उसके बाद यहाँ पर ऐसे ड्रैग करेंगे, देखेंगे वो कलर फिल हो जाता है। यदि आपको ये डिज़ाइन पैटर्न पसंद नहीं आ रहा होगा तो आप यहाँ पर देखेंगे अलग-अलग आपको पैटर्न मिलता है, जो आपको पसंद आता है उस पर आप ऐसे ड्रैग करके ऐसे कलर फिल कर सकते हैं। ये भी पसंद नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पर और दूसरा है रिफ्लेक्टेड ग्रेडियंट, तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे और ऐसे उसको फिल कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन का प्रयोग जानते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है ब्लर टूल और इसका शॉर्टकट बटन है आर, और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमको और दो ऑप्शन नज़र आता है। तो चलिए एक एक करके जानते हैं। पहला जानेंगे ब्लर, और इस विकल्प का प्रयोग होता है फ़ोटो की सफाई करने के लिए बोल सकते हैं, जिसमें जो ग्रीनी रहता है वो डिलीट हो जाता है और ज़्यादा यूज करते हैं तो फ़ोटो ब्लर होता है। तो इसके लिए पुनः हम लोग फ़ोटो ओपन करेंगे। चलिए तो यहाँ पर मैं दूसरा फ़ोटो ओपन करता हूँ, चलिए इसी को ले लेते हैं। उसके बाद ये देखेंगे ये फ़ोटो ओपन हो गया है, कंट्रोल जे कर लेंगे और यहाँ पर अब मैं फ़ोटो को जूम कर लेता हूँ। जी हाँ, अब यहाँ पर देखेंगे ब्लर टूल में आते हैं और यहाँ पर स्ट्रेंथ को हम लोग क्या लगते हैं 45 कर लेते हैं या फिर चलो ये चलेगा। अब यहाँ पर हम लोग कर्सर को बड़ा कर लेते हैं राइट ब्रैकेट प्रेस करके, और ये देखेंगे इस प्रकार करने से, इस प्रकार से माउस ड्रैग करने से क्या अंतर आया है आपको मैं यहाँ पर देखेंगे लेयर हाइड करके दिखा दूँ। जैसे हम लोग लेयर को हाइड करते हैं तो देखेंगे यहाँ पर ग्रीनी दिखाई दे रहा है, और जैसे हम लोग लेयर को ऑन करते हैं तो ग्रीनी हाइड हो जाता है। स्ट्रेंथ यहाँ पर आप कम यूज करते हैं तो फोटो की सफाई कर सकते हैं, और यदि यहाँ पर स्ट्रेंथ को हम लोग हंड्रेड कर देते हैं तो देखेंगे फ़ोटो यहाँ से क्या हो जाएगा, एकदम से ब्लर भी कर सकते हैं। यहाँ पर बार बार करेंगे, ये देखेंगे फ़ोटो ब्लर होते जा रहा है। तो ऐसे आप ये करने के लिए आप ब्लर का प्रयोग कर सकते हैं। इसी के अंदर का सेकेंड ऑप्शन है शार्पन टूल, तो यूज नहीं है। नेक्स्ट है स्मग टूल, तो ये बेहद काम का है मेरे हिसाब से। स्मग टूल का प्रयोग फ़ोटो के जो किसी हिस्सा है उसको बनाने या बिगाड़ने के लिए कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे इसका नाक मुझे छोटा लग रहा है तो आप इस नाक को ऐसे ड्रैग करके बड़ा कर सकते हैं, या मान लो इसकी नाक जो है आपको चौड़ा लग रहा है तो आप इसको ऐसे ड्रैग करके छोटा भी ऐसे कर सकते हैं। मान लीजिए इसका जो लिप्स है इसको आपको लग रहा है कि ज़्यादा नीचे की ओर हो गया तो आप इसको ऐसे पकड़ के ऐसे ऊपर की ओर भी कर सकते हैं इस प्रकार से।
और सुंदर है तो भी ऐसे आप बिगाड़ सकते हैं। तो फिलहाल मैं कंट्रोल जेड करके इसको ठीक कर लेता हूँ। एक से अधिक बार अंडू करने के लिए कंट्रोल अल्टर जेड बटन दबाएंगे और जो भी आपने चेंजेस किए हैं उसको ऐसे ठीक कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है डॉज टूल और इसका शॉर्टकट बटन है ओ। इस विकल्प का प्रयोग फोटो में लाइट देने या फिर वाइट कलर करने के लिए होता है। चलिए जानते हैं। देखिए जैसे इसका प्रयोग ज़्यादातर आँख के लिए होता है। जैसे आपका फ़ोटो का, आपके फ़ोटो में किसी भी व्यक्ति का आँख ठीक से वाइट नहीं है तो आप ऐसे क्लिक करके इसको वाइट कर सकते हैं। इसके जो एक्स यहाँ से उसके परसेंट को आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग, फिर ऐसे आप कलर फिल कर लेंगे। और इसी को मान लीजिए आप एकदम से हंड्रेड कर देते हैं तो देखेंगे ऐसा रिजल्ट आ जाएगा। और ऐसा करेंगे तो फ़ोटो को जूम आउट करने के बाद देखेंगे ज़्यादा हाईलाइट होने लगता है। तो आपको नॉर्मल रखना है अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग। यहाँ से परसेंट को लगभग कर लेंगे थर्टी, फोर्टी फाइव, ऐसे करके आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं burntool. बर्न टूल का प्रयोग होता है ब्लैक करने के लिए होता है, जी हाँ, काला करने के लिए। अब इसका प्रयोग ज़्यादातर आईब्रो वगैरह के लिए कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने यहाँ पर परसेंट ले लिया फोर्टी सिक्स और यहाँ से आप ऐसे ड्रैग करते जाएंगे, देखेंगे आईब्रो का कलर चेंज हो जाता है। और इसका प्रयोग आप ये आँख का जो रेटिना है इसको भी ऐसे ब्लैक करने के लिए कर सकते हैं, या फिर बाल का कलर को भी ब्लैक करने के लिए आसानी से इसका प्रयोग ऐसे आप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन पर सिलेक्शन मेरे हिसाब से उतना काम का नहीं है, तो नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं टेक्स्ट। ये बेहद काम का होने वाला है। तो चलिए इसके लिए पुनः मैं दूसरा पिक्चर ले आता हूँ। यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लोग फ़ोटो ओपन कर लेते हैं और यहाँ जानते हैं हॉरिजॉन्टल टाइप टूल, मतलब हॉरिजॉन्टल स्टाइल में नाम लिखने के लिए होता है। इस प्रकार से आप ड्रैग कर सकते हैं। अब इस पर आप चाहें तो यहाँ से फ़ॉन्ट भी चुन सकते हैं, जो भी फ़ॉन्ट में आप लिखना चाहते हैं वो फ़ॉन्ट यहाँ से आप डिसाइड कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ से फ़िलहाल मैं कर दे रहा हूँ कृति देव। तो चलो ले लेते हैं कृति देव, और ये मैंने कृति देव सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद चाहें तो आप कौन से कलर में लिखना चाहते हैं, यहाँ से कलर बॉक्स पे क्लिक करके कलर भी ऐसे प्राप्त कर लेंगे और कर लेंगे ओके। अब यहाँ पर आप जो लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। देखिए अभी दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि फ़ॉन्ट साइज़ बहुत छोटा है। कंट्रोल ए करते हैं, फिर कंट्रोल शिफ्ट के साथ ग्रेटर देन बटन प्रेस करते हैं और इस प्रकार से आप लिखे गए शब्दों का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। और इसको आप एक निश्चित जगह रख सकते हैं। इसमें बहुत सारा चेंजेस कर सकते हैं। इसके लिए यदि मैं ये वीडियो में बताता हूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। टेक्स्ट टूल का प्रयोग जान लेने के बाद अब जानते हैं पेन टूल। इसका शॉर्टकट बटन है पी और इस विकल्प का प्रयोग पिक्चर के किसी निश्चित एरिया को सेलेक्ट करने के लिए होता है। तो चलिए हम लोग इसके लिए पिक्चर ले आए हैं और पिक्चर को जूम कर लेंगे और माउस से पिक्चर को ऊपर की ओर स्क्रॉल कर लेंगे हैंड टूल की सहायता से। तो चलिए पेन टूल पर आते हैं और सिलेक्ट करना जानते हैं। तो सबसे पहले आप ऐसे कॉर्नर पे क्लिक कर लेंगे और जितना हो सके पिक्चर को जूम कर लेंगे, इससे आपका सिलेक्शन बढ़िया से होगा। ये देखेंगे, फिर जैसे आप क्लिक करते हैं तो जैसे मैं क्लिक करके छोड़ देता हूँ तो हमारा लाइन सीधा रह जाता है। तो हमको क्या करना है, अंडू कर लेता हूँ। जब तक आपका ये लाइन एडजस्ट नहीं होता तब तक आप माउस को लेफ्ट राइट ऐसे एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। और ये जो सिलेक्शन के दौरान एक्स्ट्रा पॉइंट दिखाई दे रहा लाइन, इसको कट करने के लिए आप इस पॉइंटर पर आएंगे, अल्टर प्लस क्लिक करेंगे तो ये देखेंगे एक्स्ट्रा लाइन जो रहता है वो डिलीट हो जाता है। तो आप पिक्चर को ऐसे सेलेक्ट करते जाएंगे, ये देखिए आसानी से होगा। और पिक्चर को नीचे को स्क्रॉल करने के लिए आपको हैंड टूल का प्रयोग करना पड़ेगा। बार बार बता रहा हूँ, हैंड टूल या फिर शॉर्टकट एज बटन दबा सकते हैं या फिर स्पेस बार बटन। आप ऐसे फिर पेन टूल पे पुनः क्लिक कर लेंगे और ऐसे पिक्चर को सेलेक्ट करते जाएंगे। और इसी सिलेक्शन के दौरान मान लो आपका लाइन इधर उधर ऐसे आगे हो पीछे हो जाता है तो इसको कंट्रोल बटन की सहायता से भी ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं। कंट्रोल कंट्रोल बटन दबाए हुए माउस से ड्रैग करके लाइन को एडजस्ट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप सिलेक्शन का काम कर सकते हैं पेन टूल की सहायता से। फ़िलहाल मैं फटाफट कर दे रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये जो वीडियो है बहुत लंबा हो गया है। तो ऐसे आप पिक्चर को सेलेक्ट कर लीजिएगा और जहाँ से हमने चालू किया वहीं पे ऐसे ख़त्म कर देंगे। फिर इस लाइन को एक्टिवेट करने के लिए माउस का राइट बटन, मेक सिलेक्शन और यहाँ से कर लेते हैं फेदर में तीन और कर लेंगे ओके। तो देखेंगे आपका पिक्चर सेलेक्ट हो जाता है। अब आप चाहें तो पुनः इसका नया लेयर बना सकते हैं या फिर बैकग्राउंड पे कलर फिल कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं डीएक्टिवेट कर लेता हूँ कंट्रोल डी बटन दबा के। नेक्स्ट ऑप्शन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है रेक्टेंगुलर टूल। तो इसका प्रयोग जानने के लिए हम लोग फिर से कंट्रोल एन बटन दबाते हैं और नई पेज ले आते हैं। तो रेक्टेंगुलर टूल का प्रयोग इस प्रकार से बहुत सारे शेप्स प्राप्त करने के लिए होता है। चाहें तो आप इसमें कलर वगैरह फिल कर सकते हैं। राउंडेड रेक्टेंगुलर टूल, तो इस प्रकार से राउंडेड रेक्टेंगुलर प्राप्त करने के लिए होता है। इलिप्टिकल टूल का प्रयोग ऐसे इलिप्टिकल प्राप्त करने के लिए होता है। और जस्ट कस्टम शेप में जाते हैं तो आप देखेंगे शेप पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारा शेप हमको प्राप्त हो जाता है और ऐसे प्राप्त कर सकते हैं ड्रैग करके। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं eyedropper टूल और इसका शॉर्टकट बटन है आई। इसके लिए मैंने एक नया पिक्चर ओपन किया है। अब मान लीजिए मुझे इस पिक्चर के किसी भी यहाँ का स्किन कलर मुझे चाहिए, कलर बॉक्स में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और देखेंगे स्किन कलर हमें यहाँ पर प्राप्त हो जाता है। तो eyedropper का प्रयोग खुली हुई पिक्चर के किसी भी भाग के कलर को कलर बॉक्स में प्राप्त करने के लिए होता है। और नेक्स्ट ऑप्शन है हैंड टूल और इसका प्रयोग पिक्चर का साइज बड़ा होने पर या फिर जूम होने पर पिक्चर को लेफ्ट राइट स्क्रॉल करने के लिए होता है। देखिए मैंने जूम कर दिया, पिक्चर को आप ऐसे लेफ्ट राइट स्क्रॉल या फिर ऊपर नीचे स्क्रॉल कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं मैग्नीफायर या फिर बोलते हैं जूम टूल और इसका प्रयोग होता है खुली हुई पिक्चर को जूम करने के लिए। इसके लिए आप ऐसे क्लिक करते जाएंगे, पिक्चर क्लिक होते जाता है।
नेक्स्ट ऑप्शन जानते हैं कलर बॉक्स है और इसका प्रयोग होता है सेलेक्टेड एरिया पर कलर फिल करने के लिए होता है। जी हाँ, तो चलिए मैं इसका प्रयोग यहीं पे हम लोग करते हैं। यहाँ पर मैं एक निश्चित एरिया को ऐसे सेलेक्ट कर लिया। अब इतने एरिया पर मान लीजिए आपको कलर फिल करना है, आप यहाँ इस कलर बॉक्स पर क्लिक करके आप कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे ब्लू कलर चाहिए तो कितना डार्क चाहिए, कितना फीका चाहिए, आप यहाँ से ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, कर लेंगे फिर ओके। अब ऊपर के लिए यहाँ पर ब्लू कलर प्राप्त करना है तो अल्टर प्लस बैक स्पेस प्रेस करेंगे और यदि आपको ये नीचे का कलर चाहिए तो control plus back space button press करेंगे और ऐसे कलर फिल कर सकते हैं।
यदि आपने photoshop tools के Part-2 को मिस कर दिया है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप वहां पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। साथ ही यदि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।